Keep going, keep growing, follow your heart and do not look back. Welcome back to my YouTube channel with another informative video. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी skilled worker visa या वर्क वीज़ा जिसे भी कहते हैं, उसकी टोटल कॉस्ट कितनी होती है, आपको कितनी कॉस्ट जो है वो वीज़ा अप्लाई करते वक्त पे करना पड़ती है, या उसको जो है वो क्या उसकी visa fee है, IHS चार्जेस आपको कितने पे करने पड़ते हैं, और जो है आपकी कंपनी जो आपको बुला रही है वो आपको कॉस्ट इशू करवाने का कितना जो है वो पे करती है, और आपको लाइसेंस इशू करवाने के लिए जो है वो आ, कितना पे करती है आपकी कंपनी, ये सब आपको कैलकुलेट करके बताऊंगी। बेसिकली आपके लिए क्या कॉस्ट है और जो आपकी कंपनी है उसके लिए क्या कॉस्ट है, ये सब डिटेल से मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी। अगर आप UK आने वाले हैं और आपका UK में वीज़ा कॉस्ट आपको मालूम नहीं है कि IHS चार्जेस जो हैं वो क्या होते हैं और IHS चार्जेस जो हैं वो पे करने के लिए जो है वो आपको visa fee के साथ करने पड़ते हैं या उसके बाद करने पड़ते हैं, तो ये सब जो है डिटेल जो है मैं आपको बताऊंगी। तो do not skip the video. अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को एंड तक देखिएगा, कोई भी पॉइंट जो है वो स्किप मत कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। आज की video actual work visa cost की है। तो सबसे पहले मैं इसमें आपको visa fee के बारे में बताऊंगी। जब आप वीज़ा एप्लीकेशन सबमिट करते हैं तो ये आपको पे करना पड़ती है और ये visa fee seven hundred nineteen pound से लेके one thousand six hundred thirty nine pound तक होती है। और इसके बाद जो सबसे बड़ी कॉस्ट आपको पे करना पड़ती है वो होते हैं IHS charges, immigration health surcharge. ये हर किसी के लिए नहीं होता, ये आपको ईयरली जो है वो पे करना पड़ता है, चाहे जितने भी ईयर्स के लिए आप वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं उतने ही ईयर्स का आपको IHS चार्ज पे करना पड़ता है। IHS की ईयरली कॉस्ट जो है वो 1035 पाउंड है। इसके बाद फंड्स को मिला के जो है वो आपको 1270 पाउंड्स आपके पास जो है वो आपके अकाउंट में होने चाहिए। जब आप UK आ रहे हैं आपको जो है वो अपने अकाउंट में 1270 पाउंड शो करने पड़ सकते हैं। ये हर किसी के लिए नहीं है, आगे जाके जो है मैं आपको इस डिटेल में आपको बताऊंगी। मेनली ये तीन बड़ी कॉस्ट हैं जो आपको वीज़ा एप्लीकेशन के साथ साथ जो है वो आपको पे करना पड़ती हैं। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करती हूँ visa फ़ीस की। Visa fee के दो ऑप्शन है, यानी कि अगर आप इनसाइड UK से अप्लाई कर रहे हैं या आउटसाइड UK से जो है वो आप अप्लाई कर रहे हैं, आपके कितने ईयर का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो इस पर डिपेंड करता है। अगर आप आउटसाइड UK से तीन साल का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जो है वो 719 पाउंड जो है वो पे करना पड़ते हैं अगर आप skilled worker visa जो है वो अप्लाई कर रहे हैं। अगर आप तीन साल से ज़्यादा यानी कि फाइव ईयर का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 1420 पाउंड जो है वो आपको पे करना पड़ते हैं। ये मेन एप्लीकेंट और डिपेंडेंट दोनों के लिए सेम रहेगी visa fee. ये फ़ीस आपकी वीज़ा ड्यूरेशन में रहेगी। इसके साथ IHS भी ऐड होते हैं। Visa fee के साथ ही आपको IHS चार्जेस भी पे करना पड़ते हैं। IHS fee हर वीज़ा कैटेगरी के लिए नहीं है। कुछ वीज़ा कैटेगरी ऐसी भी हैं जिन पर IHS चार्जेस नहीं होते, जैसे कि हेल्थ केयर वीज़ा में IHS चार्जेस नहीं होते। जैसे कि पहले आपको बताया है कि वन ईयर का IHS चार्जेस जो हैं वो आपकी फ़ीस जो है वो one thousand thirty five pound है। IHS चार्जेस आपको थ्री ईयर वीज़ा का IHS fee जो है वो आपको टोटल मिला के three thousand one hundred five pounds दे पे करना होगी और visa fee ऐड करके जो है वो जो visa fee आपकी कॉस्ट है वो सेवन हंड्रेड नाइनटीन पाउंड्स है। तो जब इनको IHS को और visa fee को अगर हम काउंट टोटल काउंट करेंगे तो टोटल कॉस्ट जो आपको पड़ेगी वो three thousand eight hundred twenty four होगी। अगर आप सेम वीज़ा आप आउटसाइड UK से फाइव ईयर का अप्लाई कर रहे हैं तो उसके लिए जो है वो आपकी कॉस्ट क्या होगी? IHS fee जो है वो आपकी five thousand one hundred seventy five pounds, visa fee one thousand four hundred twenty pounds और इनको जब ऐड करेंगे तो टोटल कॉस्ट आपको पड़ेगी six thousand five hundred ninety five pounds. अब बात करती हैं उनकी जो इनसाइड UK से वीज़ा जो है वो skilled worker visa जो है वो अप्लाई कर रहे हैं या किसी भी वीज़ा पे जो है वो स्विच कर रहे हैं तो उनको जो है वो कितनी पे करना पड़ेगी। तो उनकी वीज़ा कॉस्ट जो है वो थोड़ी सी ज़्यादा होगी, पर IHS चार्जेस जो है वो सेम होंगे। तो वीज़ा कॉस्ट उनको कितनी देनी पड़ेगी? उनको जो है वो एट हंड्रेड ट्वेंटी सेवन जो है वो पाउंड्स पे करना पड़ेंगे मेन एप्लीकेंट और जो है वो डिपेंडेंट के लिए जो है वो ये visa fee सेम रहेगी। IHS चार्जेस जो है वो सेम रहेंगे, यानी कि three thousand one hundred five three years के लिए। अगर दोनों को जो है हम टोटल करेंगे तो IHS चार्जेस और visa fee को मिला के तो three thousand nine hundred thirty two pound जो है वो आपके बनेंगे। अगर आप इनसाइड UK से जो है वो फाइव ईयर का वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो IHS fee जो आपकी होगी वो होगी five thousand one hundred seventy five pounds, visa fee आपकी होगी one thousand six hundred thirty six pound और अगर दोनों को ऐड करेंगे तो टोटल कॉस्ट आपको पड़ेगी six thousand eight hundred eleven pounds. अगर आपकी जॉब जो है वो इमिग्रेशन लिस्ट में आ रही है तो आपको जो है वो इससे भी कम visa fee जो है वो आपको पे करना पड़ेगी, चाहे आप आउटसाइड UK से या इनसाइड UK से अप्लाई कर रहे हो। अगर आप तीन साल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको five hundred fifty one pound जो है आपको पे करना पड़ेंगे। अगर आप जो है वो थ्री इयर्स से ज़्यादा के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको one thousand eighty four pound जो है वो पे करना पड़ेंगे अगर आप इमिग्रेशन लिस्ट में हैं तो। I hope कि आपको जो है वो आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। तो कंपनीज़ की डिटेल के बारे में जो है मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट वीडियो में, तो उसके लिए जो है वो मेरे चैनल को जो है ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए। And do not forget to hit the bell icon for more informative videos. Thank you so much for watching my videos. और इसके लिए जो है वो एक लाइक तो बनता है।